हाय गाइस, आप सभी लोगों का एक बार फिर से हमारे Faizi Classes channel में स्वागत है और मैं आपका दोस्त Sayeed faizi। गाइस, आज के वोकैब सीरीज में आप 10 ऐसे इंपॉर्टेंट वर्ड सीखने वाले हैं। ये जो सारे वर्ड्स आपकी डेली लाइफ में यूज होते हैं। दोस्तों, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि इंग्लिश बोलने के लिए या समझने के लिए डिफरेंट डिफरेंट वर्ड का रहना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तभी आप किसी कन्वर्सेशन को या किसी बुक स्पीच को इजीली कर सकते हैं। सो चलिए गाइस, इसे सेंटेंस के माध्यम से समझते हैं कि इसका हम यूज़ अपनी लाइफ में कैसे कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, आज की क्लास शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो जस्ट हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि हमारी नेक्स्ट वीडियो से आप स्टेप बाय स्टेप इंग्लिश को लर्न करते रहें। So let's get started. दोस्तों, हमारा पहला वर्ड है इंस्टिगेट। इंस्टिगेट का हिंदी में अर्थ होता है भड़काना, किसी के खिलाफ या किसी मैटर के खिलाफ, तो वहाँ पर इस वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो गाइस इसकी बहुत सी मीनिंग होती है, जैसे फॉर्मेंट, you know, provoke, but मैं यहाँ पर इस वर्ड का यूज़ किया हूँ इंस्टिगेट। आइए इससे एक सेंटेंस लेते हैं। तुम मेरे खिलाफ उससे क्यों भड़का रहे हो? So why are you instigating him against me? Why are you instigating him against me? Guys देखिए, सेंटेंस लेने से आपको फ़ायदा ये होगा कि जब भी कोई भड़काने की बात होगी तो वहाँ पे आपके माइंड में तुरंत वह वर्ड आ, याद आ जाएगा, ओके, कि मैं ये वर्ड कहीं याद किया हूँ या मुझे याद है। सो गाइस, इस तरह करने से आपका वर्ड बहुत लंबे समय तक रिटेन हो सकता है। सो जब भी आप इस तरह का मैटर आए भड़काने का, तुरंत वहाँ पे ये वर्ड यूज़ कीजिएगा, इंस्टिगेट मीन्स भड़काना। आइए गाइस नेक्स्ट वर्ड लेते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है एक्यूज। दोस्तों, एक्यूज का हिंदी में अर्थ होता है आरोप लगाना, जैसे चोरी का आरोप लगाना, डाके का आरोप लगाना, खून का आरोप लगाना। तो जहां पर किसी चीज़ का आरोप लगाने की बात आए वहां पर इस वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं एक सेंटेंस लेता हूं, उस पर चोरी का आरोप मत लगाओ, यानी उसने चोरी नहीं किया है भैया, उस पर आरोप मत लगाओ, ओके। तो वहां पर इस सेंटेंस को, वर्ड को बोलेंगे do not accuse him of theft, do not accuse him of theft. आइए दोस्तों नेक्स्ट वर्ड लेते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है रेक्टिफाई। दोस्तों रेक्टिफाई का हिंदी में अर्थ होता है सुधारना या सही करना। जैसे मैं एक सेंटेंस लेता हूं, अपनी गलती को सुधारने की कोशिश करो। जब कोई व्यक्ति अपनी गलती को बार-बार करता है तो वहां पर हम इस तरह का सेंटेंस वर्ड बोलते हैं कि अपनी गलती को सुधारने की कोशिश करो। तो आप इससे इंग्लिश में बोलेंगे दोस्तों, try to rectify your mistake, try to rectify your mistake. So आइए गाइस नेक्स्ट वर्ड लेते हैं।
हमारा नेक्स्ट वर्ड है प्रेसाइज। दोस्तों प्रेसाइज का हिंदी में अर्थ होता है एकदम सही, यानी करेक्ट, क्लियर एकदम है। ओके, जैसे मैं एक सेंटेंस लेता हूँ, यह सही समय है उसे समझाने का। सो आप इससे इंग्लिश में बोलेंगे it is precise time to make him understand. It is precise time to make him understand. आइए गाइस नेक्स्ट वर्ड लेते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है gruff, G R U double F, gruff. दोस्तों ग्रफ का हिंदी में अर्थ होता है रूखा व्यवहार, यानी कि उसका व्यवहार अच्छा नहीं है, बिहाव अच्छा नहीं है, तो वहाँ पर इस वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं एक सेंटेंस लेता हूँ, people do not like him, यानी कि लोग उसे पसंद नहीं करते हैं, because of his gruff behaviour, यानी कि उसके रूखे व्यवहार की वजह से उसे लोग पसंद नहीं करते। आइए दोस्तों नेक्स्ट वर्ड लेते हैं। आपका नेक्स्ट वर्ड है कॉन्सिक्वेंस। दोस्तों कंसिक्वेंस का हिंदी में अर्थ होता है परिणाम या नतीजा। जैसे मैं एक सेंटेंस पुट करता हूँ, वह परीक्षा में फेल हो गया, यह उसकी लापरवाही का नतीजा था। ओके, सो आप इसे इंग्लिश में बोलेंगे he failed in the exam, it is the consequence of his carelessness. Okay, he failed in the exam, it is the consequence of his carelessness. Okay, next, so guys हमारा नेक्स्ट वर्ड है ओवर here. गाइस देखिए ओवर here का हिंदी में अर्थ होता है चुपके से सुनना। जब कोई व्यक्ति आपस में बात करता है और, और दूसरा बंदा जब किसी बात को सुनता है तो वहाँ पे हम इस तरह का वर्ड यूज़ करते हैं, चुपके से सुनना। आइए गाइस मैं इससे एक सेंटेंस लेता हूँ जिससे आपका जो वर्ड है अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। श्याम दरवाजे के बाहर था, उसने हमारी बातें चुपके से सुन ली। सो आप इसे इंग्लिश में बोलेंगे Shyam was outside the home, he overheard our talks. He overheard our talks. आइए गाइस नेक्स्ट वर्ड लेते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है हियरसे। दोस्तों हियरसे का हिंदी में अर्थ होता है अफवाह। जैसे जब कोई बंदा किसी कहानी के बारे में या कोई मैटर के बारे में बताता है और वहाँ पे हमें झूठ लगता है या अफवाह लगता है तो हम कहते हैं यार ये सब अफवाह है। ओके, ये जैसे कोई कहता है कि वहाँ पे भूत रहता है, सो वहाँ पर हम लोग इस तरह कहते हैं कि यार ये सब अफवाह है, ऐसा भूत और कुछ नहीं होता। ओके, तो वहाँ पर इस वर्ड को यूज़ कीजिएगा हियरसे। जैसे मैं एक सेंटेंस अभी ले लेता हूँ कि यह सब अफवाह है। ओके, तो आप इससे इंग्लिश से बोलेंगे it's all hearsay, it's all hearsay. आइए गाइस नेक्स्ट वर्ड लेते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है गेट राइट ऑफ। दोस्तों गेट राइट ऑफ का हिंदी में अर्थ होता है छुटकारा पाना।
वैसे तो गाइस इसका बहुत से वर्ड हैं जैसे स्लग ऑफ, एलिमिनेट, बट मैं यहाँ पे गेट राइट ऑफ की बात कर रहा हूँ। ओके, आइए इससे एक सेंटेंस लेते हैं। We can not get rid of the problem, यानी कि हम लोग प्रॉब्लम से छुटकारा नहीं पा सकते। ओके, आइए दोस्तों नेक्स्ट वर्ड लेते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है डिसअपॉइंटमेंट। दोस्तों डिसअपॉइंटमेंट का हिंदी में अर्थ होता है ना उम्मीद होना। जैसे मैं एक सेंटेंस लेता हूँ, इस काम से नाउम्मीद मत हो। Okay, do not disappointment to this work. So guys, इस तरह से आपने सीखा 10 वर्ड। मैं उम्मीद करता हूं कि ये लेसन वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। सो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, क्योंकि दोस्तों आप ही का लाइक हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। और स्पेशली अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करें ताकि वो भी हमारे चैनल से step by step English learn करते रहें। क्योंकि दोस्तों अगर आप शेयर करेंगे तो आपकी वजह से और मेरी वजह से बहुत से स्टूडेंट को हेल्प होगी इंग्लिश सीखने में। सो चलिए गाइस, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care, have a nice.